हाई गाईज वेल्कम बेक टो मैं चैनल स्टाइल विद मी और मैं हूं मुस्कान आज मैं आप सब लोग के साथ शेयर करने वाले हूं अपने टू इजी ट्विस्ट हेस्टाइल तो चले जल्दी से स्टाइल करते हैं और देएख विदियो को लाइक हैं अपने एज़ की सेंटर पार्टिंग करेंगे नाव हम अपने हेर्स के एक सेक्शन लेंगे फ्रंट सेक्शन अद उसको टू पाच में डिवाइट करेंगे लाइक दाट अब हमें इने ट्विस्ट की तना है इने ट्विस्ट करना है और हमारे फ्रंट सेक्शन से फ्रंट से एक सेक्शन लेना है हेर्स का और उसमें एड़ करते जाना है और ट्विस्ट करना है जैसा कि आप वीडियो में देख सकते हैं अब मेरे अपने हैर्स को स्लाइटली पूल अप करोंगी जिससे मेरे जो आगे मैंने ब्रेड बनाई है अब एक से पंस अपने ऊप के आप आप ना हम अपने सेकेंड स्याइड में भी अपना ट्विस्ट है स्टायल्ले बना लेंगे चब दनब आ नहीं के पिसी भी समॉल रवर ब्लावर ब्लावरवर बैंड की हैसे टाय कर दूंग तो हमने लास्ट में पिन अप किया था अपने हेर्स को और उसे टाय करके लाट ओवर अपने कॉम कर लूँगी तो यहां मेरा फॉर्स्ट हेस्साइल रएडी है अपने हेर्स की सेंटर पाटिंग करेंगे अपने हेर्स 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 सेंटर पाटि त्विस्टे बेंकर आपकिन के पुलिव लिए बन के से और आने पुलिव तो दो तैम रिपीत करेंगे और ट्विस्ट चरके अपने सेम पुलिव पिन से अटाइच कर देंगे पूर अपने लेर्ड इसपर त्विस्ट को अब हम अपने फोर्थ सेक्शन को कम्प्लीट करते ही अपने पिन को हटा कर I mean हमने जो बॉबी पिन अटैच करें हम अपने फोर्ड लेर्स को अपने हाथ में लेकर एक साथ ट्विस्ट करेंगे स्लाइडली पुल अप करके इसे पिन अप करेंगे सो यह ने अपनी वन साइद कम्प्लीट कर ली है अब मेरी जो सेकिन साइड है महीं उसे लेफ्ट ओवर नहीं रहने दूंगी अपने सेकिन साइड में भी अगेन अपना टोइस्ट हैस्टेल बनाओंगी तो यहाँ सब मैं अपनी हेर्स की सेकंड साइड भी कम्प्लीट कर ली है सुया देर इस माइ कम्प्लीट हेस्टाइल आप सब लोगों को आज का वीडियो अच्छा लगा होगा सब लोगों ने देख लिए इन मीनी ट्विस्ट इजी हेस्टाइल को कैसे आप अपने घर पे ही बना सकते हो और इनको बनाना कि इतना ज्यादा एजी है तो आप इससे अपने घर पे ज़रूर प्राय करना और मुझ पर कौन से हेस्टाइल जादा सूट कर रहा है वो आप मु